बॉप करते हूं जब लोग बहुत अच्छे होंगे सिर्स हम आज जा रहे हैं चान्नी चौक के फिर आपको सीधे मिलती हूं चान्नी चौक के मार्केट में तो फ्रेंज चान्नी चौक मेटर स्टेसन से आपको रिक्षा लेना है रिक्षा लेके आपको फते पुरी मस्जिद पर उतरना और वहां से आपको अपने राइट हैंड पर सीधे सीधे चलते जाना जब तक यह चर्च ना दिख जाए आपको और फिर इस चर्च से भी आगे आपको कम से कम 10-20 कदम चलना होगा कलात मार्केट वहीं से स्टार्ट हो जाती है और उसका पर जो मार्केट का में इंटरेंस है कलात मार्केट का में इंटरेंस का जो बोर्ड लगा हुआ है कलात मार्केट गड़े इस बजार गेट नमर में मार्केट यहां से स्टार्ट होत आपको सब कुछ यहान मिलेगा एक टू जेड अर्ग से लेके फर्थ तक फर्थ से लेके अर्थ तक आ επιवी डेकॉरेट करना आपको सारा सामान यहान-पर यहान पे मिलेगा है और श्री नारायन हैंड लूम शॉप के बारे में तो बस हम वही दुकान सर्च कर रहे थी कि कहां है वो मिल जाए कि फिर हम वही देखते क्योंकि इसका रिव्यू काफी अच्छा देखने को मिला था में तो यह फाइनली वो शॉप हमें मिल गई है और यह हैं इन्हीं की शॉप ह में 99% जो है वो शॉप बंध होती है संडे को बट इन्भया की शॉप जो है संडे को भी ओपन रहती है स्री नारायन हैंड लूम की नाम से जो शॉप है ना इन्भया की वो ओपन रहती है संडे को भी तो आप संडे को भी आराम से विजिट कर सकते हैं यहां पर तो कोई एक शॉप नहीं है आमने शामने करके कई सारी शॉप्स है इनकी यह जैसे आप देख सकते ही यह सारी शॉप्स है इनकी है स्री नरायन हैंड लूम की ही है तो में हम आये थे यहाँ पर सोफा कबर देखने के लिए और उसके साथ साथ कुशन कबर डॉर मैट्स वगएरा क वगएरा हमें सब कुछ लेना था तो अभी फिलहाल हम सोफा कबर देख रहे थे और सोफा कबर की फ्रेंस इतनी वराइटी इतनी वराइटी हमें यहाँ पर देखने को मिली क्वालिटी भी बेस्ट थी और वराइटी तो बहुत ही जादा थी और एंड फ्रेंस प्राइज इतना रिजनेवल मतलब था जो हम लोकल मार्केट से जैसे खरीदते हैं उससे काफी रिजनेवल प्राइज पे आपको इनकी शॉप पे मिल जाएगा और नमबर वन क्वालिटी की चीजें तो मुझे बहुत ही जादा पसंद आया था इतने सारे इन्होंने सोफा कबर दिख किया और हमें काफी रिजनेवल प्राइज पे मिला भया ने थोड़ा सा डिसकाउंट भी किया वो एक्चुली प्राइज पहले ही इतना सही बोलते हैं कि आप उसमें जादा डिसकाउंट करनी की कोई गुंजाईस ही नहीं होती आपको एक बार में ही काफी अच्छा मैट्स और कार्पेट लेना था एंड कुशन कवर भी लेना था लेकिन कुशन कवर का जो हमारा साइज है वो थोड़ा सा अलग है वो एक्चुली हमने ऑर्डर देके बनवाया था इस वज़ा से तो वह है नी तो वह भी भी आने बोला कि आप हम हमें नाप भेज दीजेगा तो हम यहां से बनवा के और आपको मतलब दे देंगे यह ऐसा भी करने को कह रहते तो हमने यही सोचा हम घर जाके पहले कुशन को नापेंगे मोचली कुशन का नाप आता है ठारा बाई ठारा सोला बाई सोला जो बीज बाई बैस पर हमारे कुशन का माप है ठारा बाई सोल तो इस वज़ा से इस size का यहां पर मिला नहीं नहीं तो हर size का हर सब कुछ इनके पास मुझूद था और ये ये वाला जो sofa कब रहे हैं ये आजकल बहुत ही जादा demand में है इसका trend चल रहा है तो मैंने इसमें से भी एक piece लिया है मेरा ये color नहीं मैंने ये नहीं लिया है दूसर तो friends यहां से मैंने sofa कबर जो भी हमें लेना था मैंने दो सेट लिया है वो select कर लिया था and cushion cover भी लेना था लेकिन वो अभी फिलाल अवेलबल नहीं था इनके पास तो जो मेरा जितना बड़ा कुछन है उसका नहीं था वेलबल नाप तो इन्होंने बुलाए कि आप नाप दे देना तो ये color design हमें बताएंगे फिर उससाब से बन हुआ है उसी के जस सामने ये shop है और यहां पर आपको हर तरह के runner, carpet, and doormats वगएरा हर तरह के मिल जाएंगे तो मेरे को Turkish वाले runner पसंद आये थे उसमें से मैंने 2-3 select किया था and doormats वगएरा भी लिया यहां से यहां भी variety बहुत है friends and quality तो अच्छी है ही है price भी काफे reasonable है आप आप एक बार यहां shopping करेंगे ना friends दोभारा फिर और कहीं shopping करीं नहीं पाएंगे आप and उसके बाद फिर हम इस doormat के जो shop है ना उससे थोड़ा सा आगे इन्हों नहीं बताया है कि थोड़ा सा आगे एक shop है जहां से आप हम मैंने बुला कि परदे भी लेने है तो इन्होंने नमबर वन थी तो हमने यहां पर परदे की भी अच्छी खासी shopping करी फ्रेंज नॉर्मल डेज के लिए भी और function और festival शुरू ही हो गए है उनके लिए और यह परदों की डोरिया जो कि मेरे को बहुत अच्छी लगी simple and sober तो मैंने यह भी ली थी परदों के लिए and उसके बाद इस शॉप के बाद आगे एक शॉप और हमें दिखी जहां वो भी wholesale की की शॉप है चहां पर मेरे को बेटशीट बहुत पसंद आई तो मैंने दो तीन डबल बेट की बेटशीट मिली बेटशीट लेने का कोई प्लान नहीं था लेकिन दिख गया तो मैंने का ले लेते हैं क् पहले से सोचे होते कि यह भी लेना है तो हम आगे यह वाली जो सोफ है वहां ही देख लेते हैं वहां भी काफी अच्छे-चे बिट दिख रहते पर पहले कोई प्लान नहीं था यहा लिया पर यहां भी काफी अच्छी क्वाल्टी बाद में मैं फ्रेंड्स आपको घर पर फिर आपको सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगी कितनी अच्छी क्वालिटी के चादर हो कितनी रिजनेबल प्राइस तो हमारी शॉपिंग लगबग कम्प्लीट हो चुकी थी फ्रेंड्स एक important बाट मैं आपको लोगों को और बताना चाहते हूं कि चादनी चौक मार्केट में 2 क्लाध मार्केट हैं एक क्लाध मार्केट में आपको जो हम daily शुट टालते हैं, शुट पैंते हैं daily wear वाले functions के लिए जैसे भी आपको चाहिए हैं वो वहाँ पे आपको मिलता है ये दूसरा क्लाध मार्केट है जो जहाँ पे आपको घर को डेकोरेट करने से रिलेटेड जितनी भी चीज़े होती जितनी भी वो सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा और कहीं आपको जाने के जुरुत ही नहीं पड़ेगी और प्राइज तो इतना है कि आप पूछिये मत और मतलब आप लोकल मार्केट से सौपिंग करना भूल जाएगी यहाँ पर शौपिंग करने के बाद आप मतलब कर ही नहीं पाएगे लोकल मार्केट से इतना अच्छा मुझे यहाँ का प्राइज लगा और वरायटी और क्वा करिएगा शेयर करके बताएगा और कमेंट करके बताएगा कि आपको मेरा यह आज का ब्लॉग कैसा लगा फ्रेंज हलकी बारिश भी शुरू हो गई फ्रेंज चलिए नेक्स ब्लॉग में आपको जल्दी मिलती हूं तब तक के लिए बाइबाय टेक एर एंड गुड नाइट ढवाइ प्रेंज।